शिक्षक, लेखक और Infosys की चेयरपर्सन sudha murti हमेशा सरल, सादगी भरा और साधारण जीवन जीती हैं और लोगों को साधारण जीवन जीने के लिए प्रेरित भी करती हैं। वो इन मूल्यों को दूसरों को ही जिंदगी में अपनाने के लिए नहीं कहती, बल्कि उन्होंने अपने बच्चे को भी इन्हीं मूल्यों के साथ पाला है और तमाम स्कूली बच्चों के बीच भी उन्होंने अपनी बातें रखी। कुछ साल पहले वो मुंबई के जमुनाबाई नरसी कैंपस के दौरे पर पहुंची थी। तब उस दौरान छात्रों से बातचीत करते हुए यहाँ तमाम ऐसी बातें बताई थीं जिसे सुनना और समझना जरूरी है, क्योंकि उन्होंने जो कुछ कहा वो बेहद शानदार है। यहाँ पर बोलते हुए केला फल को लेकर एक ऐसा किस्सा सुनाया कि सबने तालियां बजाईं। उन्होंने केले का किस्सा सुनाते हुए बताया कि कैसे अपने बच्चों को आप किसी चीज के लिए प्रेरित कर सकते हैं। sudha murti कहती हैं, बच्चे मुझे खुशी देते हैं क्योंकि वो मासूम होते हैं। मैं पहली बार इसीलिए मुंबई के किसी स्कूल में आई हूँ, इसीलिए आज आपको एक कहानी सुना रही हूँ। मैं दो बच्चों की दादी हूँ। जैसा आज के बच्चे होते हैं वैसे वो भी हैं, सुनते कम हैं, बोलते ज्यादा हैं। मेरी बड़ी नातिन का नाम कृष्णा है, वो लंदन में रहती है। एक दिन मैंने उससे कहा केला खाया करो, तो उसने कहा जी आप इसके पीछे का कारण बताओ, क्यों मुझे केला खाना चाहिए। उसकी उम्र पांच साल है। मैंने कहा चलो तुम्हें एक स्टोरी बताती हूँ, उसे सुनने के बाद अब तुम्हें लगेगा कि केला खाना चाहिए तो जरूर खाना। sudha murti ने अपनी नातिन कृष्णा को केले की कहानी सुनाते हुए कहा, एक ऋषि थे दुर्वासा, आप लोग उन्हें जरूर जानते होंगे। वो जहां जाते थे लोगों को श्राप दे देते थे। वो जिसके यहां जाते थे वहां के लोग डरे रहते थे। वो जिसके यहां जाते थे वहां के लोग डरे रहते थे और चाहते थे कि जल्दी से जल्दी ये चले जाएं। एक दिन उनकी पत्नी ने कहा, आपको देखकर लोग दूर जाना चाहते हैं क्योंकि आप तुरंत गुस्से में श्राप दे देते हैं, लेकिन क्या आपको ये नहीं लगता कि मुझे एक आशीर्वाद और स्पेशल गिफ्ट मिलना चाहिए? थोड़ी देर तक दुर्वासा ऋषि ने सोचा और फिर कहा, बताओ क्या चाहिए तुम्हें, मैं स्पेशल गिफ्ट दूंगा। तो दुर्वासा ऋषि की पत्नी ने कहा, मुझे एक फल चाहिए जो देवलोक में ना होता हो, केवल धरती पर पाया जाता हो, भगवान की पूजा में इस्तेमाल होता हो, साल में एक बार होता हो और उसमें कोई बीज ना हो, उसके पूरे पेड़ का इस्तेमाल किया जा सके, आम और सेब के आकार की तरह ना हो, पूजा में बिना उस फल का इस्तेमाल हुए पूजा पूरी ना मानी जाए, इस अद्भुत फल की डिमांड सुनने के बाद दुर्वासा ऋषि ने कहा, ठीक है। तब उन्होंने एक पेड़ बनाया जिसे कदडी नाम दिया और फल का नाम कदडी फल पड़ा। संस्कृत का ये शब्द बाद में अंग्रेजी में बनाना कहा गया। तो जब आप बनाना का पेड़ देखते हैं तो समझिए किस तरह से एक महिला ने अपने इंटेलिजेंस से अपने पति से एक ऐसा पेड़ और फल मांगा जिसका फल खाने में आसानी होती है, जिसके पत्ते खाने के लिए काम में लाए जाते हैं, जिसका स्टेम और फूल पकाने के काम आता है। मैंने नातिन को ये कहानी सुनाने के बाद कहा, कृष्णा अगर तुम्हें नहीं खाना तो मत खाओ, इसे केवल पढ़े लिखे लोग खाते हैं। इतना सुनने के बाद कृष्णा ने कहा, मैं भी बनाना खाना शुरू करूंगी। कहने का मतलब यह है कि पेरेंट्स पर डिपेंड है कि वो कैसे बेहतर हो सकते हैं, बिना स्ट्रेस के बच्चों को समझा सकते हैं। आप sudha murti की ये बातें समझ के खुद पर लागू करने के बाद बच्चों को समझा सकते हैं। फिलहाल sudha murti की इन बातों पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।